हाय फ्रेंड्स, welcome. आप सभी लोगों का मोस्ट वेलकम है SB Study में। देखिए आज हम समझेंगे इंग्लिश का most important topics Shakespearean comedy. ये कभी-कभी आपका देखिए ग्रेजुएशन में या तो आपका MA जो पूछ करती है इंग्लिश उसमें पूछा करता है, और साथ-साथ जो है तैयारी कर रहे हैं हाई स्कूल वगैरह का, वहाँ पे भी Shakespearean Comedy से क्वेश्चन आते हैं। आइए हम इसके बारे में बताएंगे आपको किस तरीके से Shakespearean Comedy है क्या, कैसे लिखे हैं। The plays of William Shakespeare were grouped into three categories. जो विलियम शेक्सपियर का जो प्ले है उसको तीन कैटेगरी में बांटा गया है। फर्स्ट देखिए आपका कॉमेडी, सेकंड आपका हिस्ट्रीज एंड ट्रेजेडी। तीन चीज़ें बांटा गया है, कॉमेडीज में, हिस्ट्रीज में एंड ट्रेजेडी में। Though today many scholars recognise recognise a fourth category. क्या किए हैं कुछ लोग जो है, बहुत सारे पंडित लोग पहचान किए हैं फोर्थ कैटेगरी, चार कैटेगरी को। देखिए romance to describe the specific types of comedies. क्या किया जाए इसमें, क्या है कि स्पेसिफिक टाइप्स के लिए एक रोमांस होना बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ को वर्णन करने के लिए। That appear at Shakespeare's letter, Shakespeare letters work. Shakespeare के जो है बाद में कुछ कुछ वर्क्स आए जो रचनाएं लोग शेक्सपियर किए थे। जान लीजिए शेक्सपियर का अगर, अगर बॉर्न कहा जाए तो 1564 में इनका जन्म हुआ था स्टैनफोर्ड यूके में, और इनका अगर डाइट किया जाए तो 1616 में इनका डाइट हुआ था शेक्सपियर का। शेक्सपियर देखिए बात किया जाए फ्रेंड्स तो इसे मॉडर्न ऑफ इंग्लिश फादर कहा जाता है शेक्सपियर को। Modern of English father Shakespeare को कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जाने माने ये क्या थे, एक पर्सन थे हमारे इंग्लिश के। तो इनके बारे में जानना आपको बहुत ज़रूरी शेक्सपियर के बारे में है। और शेक्सपियर से कहीं ना कहीं क्वेश्चन आपके ग्रेजुएशन में, MA जो इंग्लिश कर रहे हैं पूछे जाते हैं। अगर वीडियो हमारा अच्छा लगे फ्रेंड्स आपको लाइक करके अधिक से अधिक क्या करें इसको शेयर कर दें। हर चीज़ का आपको हम नोट्स लाएंगे, इसमें डिटेल्स लाएंगे और हर टाइप का टॉपिक जो है स्टोरी के रूप में हम समझाएंगे, ताकि आपको बहुत ही आसान रूप में इंग्लिश में किसी भी टॉपिक का ईजी रूप में लिख सके। हर क्लास के रूप में हम यहाँ पे लाने वाले हैं। देखिए इनका example a midsummer night's dream, ये बहुत इंपॉर्टेंट इनका एक प्ले है, मतलब कह सकते हैं ड्रामा है, कॉमेडी है। A comedy of errors and many more, ये कॉमेडी ऑफ एरर्स भी है और भी बहुत सारे इसमें वो लिखे हैं। आइए कुछ और भी जानेंगे हम लोग शेक्सपियर के बारे में। देखिए friends, there are 10 plays by Shakespeare, 10 play जो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है, which are consistently understand as being comedies, जो उसे कॉमेडीज के द्वारा रखा जाता है 10 प्लेज को, जहाँ पे कॉमेडी के बारे में बात होती है। तो शेक्सपियर कितने प्लेज हैं? 10 प्लेज है, जो कंसिस्टेंटली अंडरस्टैंड, उसको आसानी पूर्वक समझा जा सकता है कॉमेडीज को बाय नेम, नाम के द्वारा और जेनर के द्वारा।
Most of Shakespeare's romance plays appeared late his life and include plays such as The Tempest and Cymbeline. इनका देखिए बहुत इंपॉर्टेंट आपका जो है प्लेज है, जैसे क्या बात किया जाए द टेम्पेस्ट इनका है एंड किम्बलाइन इनका क्या है, दो बहुत ही इंपॉर्टेंट इनका प्लेज है जो शेक्सपियर जो है रोमांस बाद में इसको अपीयर किए थे, दिखाया गया था। तो दो इंपॉर्टेंट आपका जो है the Tempest and the and Cymbeline. आइए कुछ और भी जानेंगे Shakespearean Comedy के बारे में। This alphabetical list includes everything listed as a comedy in the first folio of 1623. इनका अल्फाबेटिकल जो लिस्ट इन शामिल किया गया प्रत्येक चीज़ में जो कि ये कॉमेडी के रूप में दर्शाया गया है। फर्स्ट फोलियो जो लिखा गया है 1623 में इनका फर्स्ट फोलियो को लिखा गया है। In in addition to the quarto plays, इसको जिसे कहा जाए the two noble kinsmen and Pericles Prince of Tyre, इनका दो नेम है, the to Nobel kinsman लिखे हैं शेक्सपियर, इनका दो प्लेज है, एंड पेरिकल्स उसको बोलते हैं प्रिंस ऑफ टायर। आइए कुछ और भी समझेंगे इनका शेक्सपियर जो प्लेज है वो क्या-क्या प्लेज लिखे हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी आएगा शेक्सपियर जो ये प्लेज लिखा गया इसके द्वारा, तो क्या करना है आपको उस डिटेल से आपको नंबर नंबर करके हम इसको एक बार समझा देते हैं। आइए फ्रेंड्स नेक्स्ट देखते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, हेडिंग आपका है plays of Shakespeare. शेक्सपियर का जो प्लेज था मीन्स ड्रामा था, वो क्या-क्या लिखे शेक्सपियर के द्वारा किया गया है उसके बारे में नंबर से आपको सीरीज के बारे में बताएंगे। फर्स्ट देखिए आपका इंपॉर्टेंट प्ले शेक्सपियर का है All's Well That Ends Well. कभी कभी पूछा जाएगा ये प्ले जो है किसके द्वारा लिखा गया है, तो एग्जाम में आपको कहना होगा ये विलियम शेक्सपियर के द्वारा ये प्ले है, All's Well That Ends Well. Next number two लिखे हैं एज you like it, लिखा गया है विलियम शेक्सपियर के द्वारा। थर्ड है the comedy of errors, ये प्ले जो बहुत ही इंपॉर्टेंट जो विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा गया है। नंबर फोर्थ है Love's Labour's Lost, Love's Labour's Lost ये भी क्या है कि विलियम शेक्सपियर का एक प्ले है। नंबर फिफ्थ देखिए है मेजर फॉर मेजर, ये भी विलियम शेक्सपियर द्वारा लिखा गया है, Measure for Measure. Number six the Merchant of Venice, ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका प्लेज है the merchant of Venice, जो कि हर जगह पे प्रतियोगिता परीक्षा में, चाहे जो ग्रेजुएशन कर रहे हैं इंग्लिश से, चाहे वो MA कर रहे हैं, इससे क्वेश्चन आपका पूछा जाता है मर्चेंट ऑफ वेनिस से। ये बहुत ही आपका इंपॉर्टेंट जो है एक आपका प्लेज है।
नेक्स्ट देखिए आपका है the Merry Wives of Windsor, ये भी आपका इंपॉर्टेंट प्ले जो कि लिखा गया है विलियम शेक्सपियर के द्वारा। नंबर एट है ए मिड समर नाइट्स ड्रीम, ये भी आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। नंबर एट के जो प्ले वो लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा ए मिड समर नाइट्स ड्रीम, जो कि M A G M A में जो ये कोर्स है। आइए आते हैं नेक्स्ट नंबर नाइन जो प्ले लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा। नंबर नाइन देखिए फ्रेंड्स है Pericles Prince of Tyre. Number ten है the taming of the shrew, ये भी लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा, एक प्लेज है the taming of the shrew. Number eleventh है द टेम्पेस्ट एंड नंबर आपका देखिए ट्वेल्थ है, नंबर ट्वेल्थ है twelfth night and number thirteen है the two gentleman of Verona. जितनी भी प्लेज हैं बहुत इंपॉर्टेंट जो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया है, हम सबको एक्सप्लेन कर रहे हैं। जितने भी प्लेज है आपको शेक्सपियर का रिमेंबर कर लेना है, बढ़िया से अंडरस्टैंड कर लेना ताकि आपको कहीं पूछे जाते हैं प्लेज किसके द्वारा लिखा गया है, ट्वेल्थ नाइट आपको तुरंत आंसर देना है, ये लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा। The two gentleman of Verona यह भी लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा। आइए और आगे भी देखते हैं, कुछ और भी प्लेज हैं इनके शेक्सपियर के। देखिए नंबर फोर्टीन है द टू नोबल किन्समैन, बहुत इंपॉर्टेंट है द टू नोबल किन्समैन, ये भी लिखा गया है शेक्सपियर के द्वारा। नंबर फिफ्टीन है द विंटर्स टेल, देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका देखिए प्लेज है द विंटर्स टेल, जो ये प्ले जो है शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया था। और लास्ट देखिए आपका फ्रेंड्स है किम्बलाइन, किम्बलाइन जो है ये भी आपका किम्बलाइन जो है ये भी लिखा गया था विलियम शेक्सपियर के द्वारा। ये कुल मिला के सिक्सटीन आपके जो प्लेज हैं तो शेक्सपियर के द्वारा लिखा गया था, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक जब भी एग्जाम देते हैं देख देख के जाइएगा। और Shakespearean Comedy में कभी-कभी जो है अगर कहीं पे एंट्री का कोई स्कूल वगैरह में घुसना है, Shakespearean Comedy से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके पहले वीडियो बनाए थे आपका यूनिवर्सिटी विट्स का, जो हम वीडियो नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम लिंक, लिंक दे दिए हैं, वहाँ से आप इसको वीडियो को देख लें यूनिवर्सिटी विट्स के बारे में। और कुछ स्टोरी के बारे में भी बताए हैं आपके SB Best Study में। बहुत अच्छा टॉपिक आपको मिलने वाला है, हर चीज़ से बहुत ही हम सिंपल तरीके से लाएंगे ताकि आपको बढ़िया से देख के इस चीज़ को आप सीख सकेंगे। वीडियो अच्छा लगा अभी तक लाइक नहीं किए, लाइक करके अधिक से अधिक इसको आप शेयर कर दें। और चैनल में अगर फर्स्ट टाइम है तो SB Best Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जरूर करके, और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। वीडियो को लास्ट तक वॉच करने के लिए आपको thank you. और भी इस तक वीडियो चाहिए आपको तो किसी टाइप का भी आप क्या कर सकते हैं, इसमें कमेंट आप कर सकते हो, वीडियो हम बना के आपके सामने लाएंगे। Okay, thank you.